राशि मेष ओवरव्यू। आज आपका किसी से नया रिश्ता कायम हो सकता है। ये प्रेम से संबंधित रिश्ता नहीं होगा, बल्कि दोस्ती या गुरु शिष्य का रिश्ता होगा। आज आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा व्यक्ति आएगा जो आपका सही मार्गदर्शन करेगा। देखें, ये रिश्ता आपको कहाँ ले जाता है। साथ ही उस व्यक्ति के प्रति आभार प्रकट करें जो आपका मार्गदर्शन कर रहा है। राशि मेष, रोमांस। आज आपकी शादी का भविष्य सुनहरा दिख रहा है। अगर आप अकेले हैं या आपकी सगाई हो चुकी है तो कोशिश करें। आज आपका दिन आपके लिए भाग्यशाली साबित हो सकता है। अगर आप लंबे समय से पार्टनर की खोज में हैं तो आज का दिन आपके लिए बड़ी राहत ला सकता है, क्योंकि आज आपकी खोज पूरी हो सकती है। आज इस मामले में निर्णय लेना आपके भविष्य के लिए बहुत अच्छा रहेगा। राशि मेष, करियर। यदि आप किसी नए काम की तलाश में हैं तो आज अवसर भले ही मिलेगा, लेकिन वो आपके कार्यक्षेत्र से अलग होगा। इस अवसर को यूँ ही हाथ से न जाने दें। हो सकता है कि ये आपके भविष्य के मार्ग को प्रशस्त करे। आपको अपने मस्तिष्क को प्रत्येक अवसर के लिए खुला रखना चाहिए। राशि मेष, फाइनेंस। यदि आप अपनी कंपनी में किसी ऊँचे ओहदे पर हैं तो आप देखेंगे कि आज आपका दिन आपके लिए विशेष लाभकारी है। हाल ही में आपकी कंपनी को बहुत बड़ा टर्नओवर यानी व्यवसाय मिला है, जिससे कंपनी प्रबंधन ने आपको प्रोत्साहन राशि देना निश्चित किया है। ये राशि आपके लिए अतिरिक्त आय है। अतः ये सलाह दी जाती है कि इस आय का एक भाग जरूरतमंदों को अवश्य दान दे दें। इससे आपका व्यवसाय बढ़ेगा एवं इससे आमदनी में भी वृद्धि होगी। राशि मेष, हेल्थ। आज आप थोड़ा बीमार महसूस करेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि ये न खत्म होने वाला किस्सा है। आपको पता लगेगा कि आपके दोस्त और घरवाले भी आपकी चिंता करते हैं। आप ऐसा जताना चाहेंगे कि आप छोटी सी बीमारी से ग्रस्त हैं, परंतु सभी आपकी चिंता करते हैं। आज आपको दूसरों की खुशी के लिए खुद को डॉक्टर को दिखाना होगा ताकि वे अच्छा महसूस करें। राशि वृष, ओवरव्यू। आज आप घर पर थोड़ा सावधान रहें क्योंकि झगड़ा होने की प्रबल संभावना है। बेकार के झगड़ों से बचें। ग्रह कुछ ऐसा योग बना रहे हैं कि घर पर अशांति रहे, इसलिए आपको अपनी भावनाओं को काबू में रखते हुए इस बात का ध्यान रखना है कि घर पर झगड़ा ना हो। अपना दिमाग ठंडा रखें, सही सूझबूझ से परिस्थिति को संभालें।
राशि वृष, रोमांस। यदि आप अभिभावक हैं तो अपने विवाहित बच्चों के संबंध में अपनी सीमाएँ निश्चित कर लें। आपके द्वारा भले के लिए दी गई सलाह का आपके बच्चों पर नकारात्मक असर हो सकता है। बच्चों की शादी के विषय में आदरपूर्ण दूरी बनाए रखें। राशि वृष, करियर। एमबीए के वे विद्यार्थी जिन्होंने किसी साक्षात्कार में अपना प्रदर्शन किया था, वे अच्छे प्रस्ताव पाकर खुश होंगे। लेखा शास्त्र और वित्त के क्षेत्र के व्यक्ति आज नौकरी में बदलाव ला सकते हैं। बेरोजगारों के लिए रोज़गार के अच्छे अवसर सामने आएँगे। राशि वृष, फाइनेंस। यदि आप किराए के घर में हैं तो अपना घर खरीदने के लिए आज विज्ञापन देखने शुरू कर दीजिए, ताकि पता तो लगे कि आपके लिए किस तरह के घर उपलब्ध हैं। आपको लगेगा कि इसका भविष्य में अच्छा फ़ायदा मिल रहा है, इसलिए अखबार उठाइए और विज्ञापन देखने शुरू कर दीजिए। राशि वृष, हेल्थ। आप खुद पर संयम बना के रखें ताकि आपको कोई शारीरिक परेशानी न हो, खासकर तब जब आप दूसरों से अपनी परेशानी छुपाते हैं। आप तनाव की स्थिति अपने दिमाग में ज्यों की त्यों बनाए रखेंगे। आज आप तनाव कम करें, जिसका असर आप अपने स्वास्थ्य पर देख सकते हैं। राशि मिथुन, ओवरव्यू। आज आपको उच्च अधिकारियों की वजह से शायद कुछ परेशानियों का सामना करना पड़े। ये समय सोच समझकर कदम उठाने का है। आपके आसपास का वातावरण कुछ खास अच्छा नहीं है, इसलिए जरा सावधानी से काम लें, वरना किसी मुसीबत में फंस सकते हैं। समझदारी इसी में है कि ये जानने की कोशिश करें कि बात कैसे और कहाँ बिगड़ी और उसे सुधारने की कोशिश करें। राशि मिथुन, रोमांस। आज आप सोचेंगे कि क्या कभी आप सच्चे साथी से मिल सकेंगे? घबराइए मत, अपने मित्रों के साथ बाहर घूमने जाइए। आप अपने अंदर एक सकारात्मक बदलाव व उत्साह महसूस करेंगे। राशि मिथुन, करियर। बचे हुए काम को जल्दी से पूरा करने के लिए आपको शायद अपने अधीनस्थों को प्रेरित करना पड़े कि वो अपनी पूरी क्षमता से काम करें, लेकिन शायद सभी प्रोत्साहित ना हों, इसलिए उन्हीं को चुनें जो प्रोत्साहित होने की क्षमता रखते हैं। आपकी तकनीकी योग्यताओं की परीक्षा ली जा सकती है और इसके लिए आपको कोई चुनौतीपूर्ण काम दिया जाएगा। आप में से कुछ लोग अपनी उपलब्धि के कारण किसी इनाम की आशा रख सकते हैं। राशि मिथुन, फाइनेंस। इन दिनों पैसा दनादन खर्च हुआ जा रहा है। जितना आ नहीं रहा, उससे ज़्यादा खर्च हो रहा है। खरीदारी पर थोड़ा लगाम लगाइए। यह एकदम तो नहीं रुकेगा, क्योंकि ज़रूरी चीज़ों पर तो खर्च करना ही होगा, लेकिन ऐशो आराम की चीज़ों पर खर्च तो रोके ही जा सकते हैं। राशि मिथुन, हेल्थ। आज आप सिर दर्द से पीड़ित रहेंगे। यह सब काम के बोझ या व्यक्तिगत परेशानी के कारण है। अगर आप कंप्यूटर या टीवी पर ज़्यादा समय बिताते हैं तो आपको अपनी आँखों को उचित आराम देना होगा। आराम से ज़्यादा काम करने के लक्षणों का पता लगाएँ।
राशि कर्क, ओवरव्यू। आप में रचनात्मकता कूट कूट कर भरी है। आज के दिन आप इसका पूरा इस्तेमाल कर सकते हैं। आप बहुत लंबे समय से कुछ अभिव्यक्त करना चाह रहे हैं, लेकिन कर नहीं पा रहे हैं। आज के दिन का प्रयोग करके आप अपनी रचनात्मकता को अभिव्यक्त कर सकते हैं। राशि कर्क, रोमांस। आज के दिन आप अपने दूर बैठे साथी से मिलने की खबर पाकर रोमांस का अनुभव करेंगे। अतः साथी से मिलने के लिए खास तैयारियों में जुट जाएँ। राशि कर्क, करियर। आज आपका काम बहुत ही चुनौतीपूर्ण रहेगा। कुछ नई योजनाओं के जुड़ जाने से आपके काम का बोझ और बढ़ गया है। ध्यान रखें कि अगर आप अपना काम समय पर खत्म कर पाए तो आपको पदोन्नति भी मिल सकती है। राशि कर्क, फाइनेंस। आर्थिक क्षेत्र में आपकी स्थिति थोड़ी डामाडोल रहेगी, लेकिन आप इस स्थिति से आसानी से निपट लेंगे। अपने सीनियर अधिकारियों से मधुर संबंध बनाकर रखें। आपकी कार्यशैली बहुत अच्छी है, फिर भी कई बार लोगों को आपकी बातें चुभ जाती हैं। इससे आपका ही आर्थिक नुकसान है। इसलिए अपने काम पर ध्यान दें, शांत रहें। आप तरक्की करेंगे और जब आपकी बारी आएगी तो आपकी पदोन्नति भी होगी। राशि कर्क, हेल्थ। आपको इस समय सावधान रहने की ज़रूरत है। हो सकता है कि आज आपको हल्के दर्द की शिकायत बनी रहे, इसलिए ये अच्छा समय है जब आप बाहर जाकर ताजी हवा और व्यायाम का लाभ उठा सकते हैं। आपका खान पान ठीक है, मगर लापरवाही के कारण आपको परेशानी हो सकती है। राशि सिंह, ओवरव्यू। आप में से वो लोग जो अपने परिवार से दूर रह रहे थे, अपने परिवार के साथ अच्छा समय बिता सकेंगे। इस समय का प्रयोग अपनी पुरानी मीठी यादों को ताजा करने के लिए भी कर सकते हैं। आपके इस खुलेपन से सभी परिजनों व मित्रों को बहुत खुशी मिलेगी। वो बदले में आपको बहुत प्यार देंगे। इस समय आपको अपने परिजनों के साथ काम करने से लाभ भी होगा। राशि सिंह, रोमांस। आज आपको प्रेम संबंध के मामले में निराशा या आघात लग सकता है, क्योंकि आज आपके रिश्ते में दरार पड़ने की संभावना है। आप इस हालात से परिचित हों या ना हों, पर ऐसी हालत आपके लिए तैयार हो रही है। आप इस खबर से ज़्यादा बेचैन न हों, क्योंकि इस हालत से आप जल्दी ही उबर पाने में सक्षम होंगे और आपको अपना प्यार फिर मिल जाएगा। राशि सिंह, करियर। आज आपको व्यवसायिक सफलता मिलेगी। विदेशी संबंधों से लाभ संभावित है। अगर अपने काम से संबंधित विदेश में आप किन्हीं लोगों को जानते हों तो देखें कि उन लोगों के द्वारा आपको कौन से व्यावसायिक अवसर मिल सकते हैं। अगर आपको कोई अवसर मिले तो उसके बारे में सोच विचार ज़रूर करें, क्योंकि इससे आपको सफलता मिल सकती है।
राशि सिंह, फाइनेंस। आज आपके आर्थिक रूप से मजबूत होने का दिन है। आपको खुद लगेगा कि आप में पैसे कमाने की अच्छी समझ है। आप पाएंगे कि लंबी अवधि का जो निवेश आपने किया था उसका अच्छा फायदा मिल रहा है। आज अपनी योजना पर कायम रहिए। राशि सिंह, हेल्थ। आज आप शारीरिक रूप से ठीक ठाक महसूस करेंगे। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आपके खान पान में सुधार होगा। आप जल्दी ही व्यायाम शुरू करने की भी सोचेंगे। ये सभी उचित निर्णय आपको स्वास्थ्य के सही पथ पर ले जाएंगे और आप अच्छा महसूस करेंगे। आप अच्छे कार्य करते रहें। राशि कन्या, ओवरव्यू। अगर आपको लग रहा है कि कुछ बातों को लेकर आपके और आपके परिवार के लोगों के बीच कोई अनबन चल रही है, तो आज आपको उनको खत्म करने का प्रयास करना चाहिए। बिना किसी गलतफहमी के ये मुद्दा आसानी से सुलझ सकता है। आपको केवल संप्रेषण पर ध्यान देना चाहिए। देखते ही देखते सारी कड़वाहट खत्म हो सकती है। राशि कन्या, रोमांस। ये दिन आपके लिए आपका प्यार लेकर आया है। आप अगर पार्टनर की खोज में हैं तो जिंदगी भर के लिए ना सही, पर कुछ पलों के लिए आज की ये मुलाकात आपके लिए जिंदगी भर का यादगार तोहफा साबित हो सकती है। राशि कन्या, करियर। आज आपको एहसास होगा कि आप अपनी मेहनत से ही इतनी आगे आ सके हैं। सफलता पाने के लिए लगातार अपना ध्यान केंद्रित करके प्रयास करने की जरूरत होती है। लगातार काम करने से आपको अपने साथियों से भी इज्जत मिलती है। राशि कन्या, फाइनेंस। आज बड़ी आसानी से आपको आर्थिक लाभ और साथ ही प्रसिद्धि भी मिलने वाली है। आज तो बिना किसी मेहनत के कोई मोटी रकम मिलने वाली है। जैसे मान लीजिए कोई आपको अपना उत्तराधिकारी ही बना ले। अब इसे समझदारी से खर्च कीजिए। राशि कन्या, हेल्थ। आज आप खुश हैं, जिससे दूसरे भी खुश रहेंगे। ये एक तोहफा है, इसका इस्तेमाल दूसरों की भलाई में करें। आप ये अनुभव नहीं करते, परंतु आप दूसरों के लिए बहुत महत्व रखेंगे। राशि तुला, ओवरव्यू। आज अपने लिए बड़े सपने देखने का दिन है। आपको जिंदगी में क्या करना चाहिए? आज ही उन सब चीजों की सूची बनाएं जो आप अपने जीवन में करना चाहते हैं। इस दिशा में किए गए प्रयास बहुत ही लाभदायक रहेंगे। आज से ही अपने जीवन के उद्देश्यों को प्राप्त करने की दिशा में काम शुरू कर दें। राशि तुला, रोमांस। आज आप एक या दूसरे किसी व्यक्ति के साथ बातचीत में लगे रहेंगे। हर कोई आज आपसे बात करना चाहेगा, चाहे वो परिवार का हो, दोस्त हो या आपका प्रिय व्यक्ति। इस मौके का लाभ उठाएं और आनंद लें, क्योंकि हर कोई आज यही देखता रहेगा कि आप उससे कितने खुश हैं।
राशि तुला, करियर। आज आप पाएंगे कि पिछले कुछ समय से जो बात आपको परेशान कर रही थी, आज वो परेशानी कम हो रही है। आप पर काम का बहुत बोझ रहेगा, लेकिन काम से संबंधित कुछ तनाव आज कम हो जाएगा। कम तनाव के इस दौर का लाभ उठाकर आपको अपने उत्पादन को बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए। राशि तुला, फाइनेंस। पैसे की भरपूर आवक दिख रही है। बहुत पहले आपने कोई निवेश कर रखा था, उससे आज बड़ा लाभ मिलने वाला है। यह अचानक ही होगा, आप खुशी से उछल ही पड़ेंगे। राशि तुला, हेल्थ। आज आपके लिए खुशखबरी है कि आपको पुरानी बीमारी से राहत मिल जाएगी। ये आप पर निर्भर करता है कि आप इस इलाज को चलते रहने दें या नहीं, मगर ध्यान रहे आपकी जरा सी लापरवाही आपको फिर से परेशानी में डाल सकती है। अपनी सेहत का ख्याल रखें। राशि वृश्चिक, ओवरव्यू। आज घर पर अफरा तफरी मची रहेगी। घर पर बहुत से काम एक साथ चल रहे होंगे। आज आपके घर विदेश से मेहमान आने की संभावना है। अपनी सभी परेशानियों को एक तरफ रखकर अपने दोस्तों व रिश्तेदारों के साथ मजा करें। राशि वृश्चिक, रोमांस। आपके संबंधों में आज कठिनाई आ सकती है। किसी भी विषय पर जरूरत से ज्यादा दबाव अथवा ध्यान न दें। ये रुकावट अस्थायी है, वह इसे दूर होने का समय दें। रोमांस के लिए ये समय उपयुक्त नहीं है। राशि वृश्चिक, करियर। आज सफलता की इच्छा के कारण आप थोड़ा सा खतरा मोल लेने को भी तैयार रहेंगे। अच्छी बात यह है कि आपका विश्वास इसमें आपकी मदद करेगा। छोटी सी असफलता भी आपको कुछ ना कुछ सिखा सकेगी। अगर कोई परेशानी बड़ी दिखे तो भी घबराए नहीं, उसे भी हल करने की कोशिश करें। राशि वृश्चिक, फाइनेंस। सफलता की लंबी व कठिन सीढ़ी चढ़ना बहुत दर्दनाक व धीमा होता है। आपको लगेगा कि आपकी आमदनी बहुत ही कम रह गई है। आप आमदनी तो बढ़ाना चाह रहे हैं, लेकिन जो हासिल हो रहा है वो इतना कम है कि आप हतोत्साहित हैं। आपके लिए अच्छा रहेगा कि छोटा-छोटा निवेश करें, अपने बजट को संतुलित रखें व एक योजना बनाकर चलें, फिर धीरे-धीरे आमदनी बढ़ेगी। छोटे-मोटे खर्चे तो आते ही रहेंगे, उससे आपकी आर्थिक स्थिति पर कोई आंच नहीं आएगी। राशि वृश्चिक, हेल्थ। आज आप अपने खान-पान का असर अपनी त्वचा पर देखेंगे। अगर आपकी त्वचा तैलीय है तो तेल वाला खान-पान अपने भोजन से हटा दें। पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं और ताज़ा खाना खाएं, जिससे आप और आपकी त्वचा स्वस्थ रहेगी। अगर जरूरत हो तो डॉक्टर को दिखाएं। राशि धनु, ओवरव्यू। आज आप अपनी बड़ी समस्याओं को हल करने के प्रयास शुरू कर देंगे। ये समय बीमारियों या मुद्दों को केवल ऊपर से हल करने का नहीं है, आपको उन्हें जड़ से मिटाने का प्रयास करना चाहिए। ये काम जरा मुश्किल है पर असंभव नहीं।
राशि धनु, रोमांस। आज आप अपनी घरेलू व रोमांटिक ज़िंदगी में समन्वय पाएँगे। अपने साथी से संतुष्ट होने के कारण आपके मन में शांति का विकास होगा। साथ रहने का ये अच्छा समय है। इसमें अधिक से अधिक यादगार लम्हे समेटने की कोशिश करें। राशि धनु, करियर। इस समय आपको किसी विरोध या प्रतिस्पर्धा का सामना नहीं करना पड़ेगा। ये समय बहुत अच्छा है और आप इस समय व्यक्तिगत और व्यावसायिक दोनों क्षेत्रों में किसी भी चुनौतीपूर्ण काम को करने में सफल रहेंगे। आप सबसे आगे रहेंगे और अपने हर प्रयास में सफल रहेंगे। राशि धनु, फाइनेंस। आज आपको ऐसी संपत्ति हाथ लगेगी जिसकी आपने कभी कल्पना भी ना की होगी। या ये भी हो सकता है कि आप जुआ खेलें और जीत जाएँ। आज आप देखेंगे कि जितने रुपए आप घर से लेकर चले थे, उससे अधिक अब आपकी जेब में हो सकते हैं। राशि धनु, हेल्थ। आज आप सकारात्मक सोच के साथ रहेंगे और सारी नकारात्मक सोच गायब हो जाएगी। लोग आपकी सुंदरता की तारीफ़ करेंगे। असल में ये आपकी अंदरूनी खूबसूरती और आत्मविश्वास है जो झलक रहा है। राशि मकर, ओवरव्यू। आपको अचानक कोई खोई हुई वस्तु मिल जाएगी। ये कोई प्यारा सा तोहफा, कोई कीमती चीज़ या फिर कोई महत्वपूर्ण दस्तावेज़ भी हो सकता है। कुछ भी हो, अब आप इसे संभाल कर रखें और इसके मिल जाने की खुशी में अपने सितारों को धन्यवाद दें। राशि मकर, रोमांस। आज आप ये जान सकते हैं कि आपको प्यार हो गया है। जीवन अब अलग और सब कुछ ताज़ा व नया लगेगा। ऐसा लगेगा कि आप और आपका साथी एक दूसरे के लिए ही बने हैं। दोनों का प्यार में होना सुखद बात है, वह ये आगे ज़्यादा गहरा हो सकता है। याद रखें कि एक दूसरे की देखभाल के प्रयास आपके संबंध में आगे के लिए नई जान डालेंगे। राशि मकर, करियर। किसी नवीन व्यवसाय की संधि आपके पास चलकर आ सकती है। बहरहाल, प्रारंभ में ये एक असंभव काम प्रतीत होगा, परंतु प्रयत्नों से ही यश प्राप्त होता है। वे विद्यार्थी जो प्रवेश की समस्या से जूझ रहे हैं, आज उन्हें भी सभी की मदद से राहत मिलेगी। राशि मकर, फाइनेंस। आज का दिन आपके लिए भाग्यशाली हो सकता है, क्योंकि आपको कोई अचल संपत्ति मिलने वाली है। आप ये सुनिश्चित कर लें कि आप अपने धन का समुचित उपयोग करते हैं, क्योंकि इन दिनों आपकी वित्तीय स्थिति विकास की राह पर है तथा आपके पास पूंजी के रूप में बड़ी राशि सुरक्षित है, जिसका आपको प्रबंधन करना है। ये एक अच्छी खबर है, लेकिन आप सुनिश्चित करें कि आप धन वर्षा ग्रहण करने के लिए तैयार हैं। आप स्वयं को इस प्रकार तैयार करें कि अपनी पूंजी को व्यर्थ में निवेश न करें।
राशि मकर, हेल्थ। आज थोड़ी सावधानी की आवश्यकता है, क्योंकि त्वचा संबंधित बीमारी होने की आशंका है। सूर्य से बचकर रहें और पानी खूब पिएँ। तैलीय खाना और धूल से बचकर रहें। इससे आपकी त्वचा और स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। राशि कुंभ, ओवरव्यू। आज आपका मन अपने दोस्तों के साथ खूब मौज मस्ती करने का होगा। आजकल आपके रिश्तों में सुधार आ रहा है, जिससे आपको बहुत खुशी मिल रही है। आज आप ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने परिजनों या मित्रों के साथ बिताएँ और अपने जीवन का मज़ा लें। राशि कुंभ, रोमांस। आज का दिन आपसी मतभेदों को भुलाकर अपने रिश्तों को कायम करने का दिन है। आप पाएँगे कि आज हालात समाप्ति के दौर पर हैं। ये परिस्थितियाँ ग्रह नक्षत्रों के अनुसार बदली हैं। अपनी सोच को सकारात्मक रखते हुए सावधानी पूर्वक निर्णय लें। राशि कुंभ, करियर। वे विद्यार्थी जिन्होंने पिछले दिनों साक्षात्कार दिए हैं, वे शुभ समाचार पाकर प्रसन्न होंगे। आज का दिन उनके लिए शुभ है जो लेखा शास्त्र या वित्तीय क्षेत्र में कार्यरत हैं अथवा बेरोजगार हैं, उन्हें नवीन अवसर मिल सकेंगे। राशि कुंभ, फाइनेंस। अपने वाहन जैसे कार आदि के प्रति उचित सावधानी बरतें, क्योंकि चोरी होने की वजह से इन चीज़ों से आपको हाथ धोना पड़ सकता है। आज आपको अपनी कीमती वस्तुओं की अच्छी प्रकार देखभाल करने की आवश्यकता है, क्योंकि आपकी गलती के बिना भी उसके नुकसान होने या चोरी हो जाने की आशंका है। आप सुनिश्चित कर लें कि आपके पड़ोसी कहीं आपको नुकसान तो नहीं पहुँचाने वाले हैं। यदि आप सतर्क हैं तो आप इस नुकसान से बच सकते हैं। राशि कुंभ, हेल्थ। आज छोटी सी परेशानी से तनाव न लें। थोड़ा तनाव तो आपको कार्य करने के लिए प्रेरित करता है। यह उन्नति के लिए भी महत्व रखता है। ज़्यादा तनाव से मानसिक और शारीरिक क्षति भी पहुँच सकती है। आप कुछ आराम करें और तनाव को कम करें। राशि मीन, ओवरव्यू। आज आप अपना मन प्रार्थना और ध्यान में लगाएँ और अपने भीतर शांति ढूँढने की कोशिश करें। आप अपनी अंतरात्मा की राह पर चलना चाहते हैं। बाहरी दुनिया से रिश्ता तोड़कर खुद से रिश्ता जोड़ने का ये बहुत अच्छा मौका है। राशि मीन, रोमांस। आज आप प्रेम की अनूठी अभिव्यक्तियों से अवगत होंगे। मन में उठ रहे विचारों को व्यक्त करके आप हल्कापन महसूस करने लगेंगे। राशि मीन, करियर। आप यदि मुद्रण या प्रकाशन के क्षेत्र में हैं, तब आज का दिन विशेष फल देने वाला है। आप पाएँगे कि आपको चारों ओर से प्रस्ताव मिल रहे हैं, वह काम तेज़ी से चल रहा है। आपको इसके लिए तारीफें भी मिल रही हैं। वैसे ये समय अपनी कड़ी मेहनत के मीठे फलों का आनंद लेने का है।
राशि मीन फाइनेंस। यदि आप लेखे जोखे से संबंध रखते हैं तो आज का दिन बड़ा शुभ हो सकता है। आज का दिन इस क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए बड़ा शुभ है। आपको कड़ी मेहनत करते रहना होगा, जिसके सही परिणाम आपके सामने जल्दी ही आने वाले हैं। राशि मीन हेल्थ। आज आपका स्वास्थ्य कुछ बेहतर रहेगा, क्योंकि आप चिंता करनी छोड़ देंगे। इससे आप अपनी ऊर्जा का सही इस्तेमाल कर सकेंगे। आपके लिए हितकर होगा कि आप अपना समय फालतू चीजों में नष्ट न करें। आपके लिए हितकर होगा कि आप अपना समय फालतू चीजों में नष्ट न करें। आपके लिए हितकर होगा कि आप अपना समय फालतू चीजों में नष्ट न करें, क्योंकि ये आपके स्वास्थ्य पर दुष्प्रभाव डाल सकता है। इस समय आपको अपना आत्मविश्वास बढ़ाना होगा, जिससे आप अपने कार्यों को क्षमताओं के अनुकूल कर सकें।